असलाम अलेकुम, कैफ का रिजर्ट था माशालला यार, 16-1700 बच्चा कैफ कॉलिफाइड हुआ पूरे पाकिस्तान में, बड़ा जबदस नंबर, आउटसर्णिंग नंबर, लेकिन मसला ये है कि जो कैफ कॉलिफाइड हुआ है, वो compare to उन बच्चों से, जो कैफ कॉलिफाइ नहीं करें, उससे जादा परेशान है, जादा परेशान क्यों है, परेशान इसलिए, firm में कैसे होगा, intervue की तैयारी कैसे करनी है, जो फारिक time है, इसमें क्या करना है, कितने paper final के उठाने है, कितने paper final के नहीं उठाने, Fintech कप करना है, Power BI कप करना है, यहार मेरी आपको एक sincere advice है, खुदा का वास्ता है, इस पर अमल करिएगा, नहीं तो बहुत पश्टाएंगे, जिसकी अभी जून में attempt है, आप उससे पूछ लीजेगा, उसने वो time, जिस time पे आप हैं, इसी time पे वो आज से एक साल पहले था, उसने वो time जाया किया रहा प्यारे बच्चों, और आज बैठके वो पश्टार है, इसा ही है, एक sincere advice है मुझे आपको, विक्वासा firm में आने ज बच्चों उसके उपर इतना ना सोचें आप सही है, आपके control में क्या नहीं है, कि पता नहीं firm में होगा के नहीं होगा, यह आपके control में नहीं है, आपके control में क्या है, कि यार आपने हर्ज firm में apply करना है, आपने CV अच्छी बनानी है, आपने interview की तयारी करनी है, आपने HR में जाके CV जबा करना है, यह महनत आपने करनी है, यह आपके control में, वहाँ से interview की call आया है, वहाँ पर आपका interview होता है यह आपके control में नहीं है, इसकी basis पर अपने पूरे पूरे दिन आपने waste नहीं करना है, यह time इतना कीमती है, कि अगर मैं आपको बताना start करूँ कि आपके पास क या-kia काम है आप सोच नहीं सकते हैं देखें आप क्याफ क्वैइट है आप सीए फाइन जारे हैं को नया सबजेक्ट नहीं है सीए फाइनल मैं उसी कव का एडवांस लेवल है ऑडिट पढ़ा में open book policy यार खरीदें आईजा की किताब यार एक आईजा की किताब फरी चाहे आपने चाहे आपने करना है की नहीं करना यह काम तो आप पहली फॉर्शत में करें अकाउंटिंग पढ़ लिए open book policy final में तो जो standards आपने पढ़े हैं FR2 में FR1 में उनको फॉरंण से आप हालाइट करना और standards को read करना स्टार्ट करें अभी भी आप अपने batchmate से जिसकी attempt जूनते हैं इसमस्से आप पूछेंगे वो आपसे एक ही चीज़ करेंगा यार हमने आईजास को read नहीं करें हमने IFRS read नहीं करें हमने bear act से चीज़ों को अभी तक नहीं देखा हमने उसमें marking अभी तक नहीं करी अभी पेपर एक मेहने बा इसलिए read करें जब आप final में जाएं तो मुझे दुआएं दें रादर दें के मुझे गालियां दें के अरसर ने कैफ समने इतनी महनत करवाई पढ़ाया और यहां पर जाके final में जब हम देखने हैं तो bear act में लिखा हुए कुछ और है अंग्रेजी ही कुछ और लिखे वह आईजा के words थे वह आईजा के paragraph थे तो वह तो आप already पढ़ चुके हैं बस उसको मिससे मेरी किताब से पढ़ाए पेपर में मेरी किताब लेके नहीं जा सकते पेपर में आईजास के volume लेके जाएंगे यार खरीदे अब बच्चा बोलेगा से जब attempt होगी तो चेंज हो ज स्टार्ट करें प्यारे बच्चों simultaneously आपने अभी Fintech देना है Power BI देना है इसको फॉरण से खतम करें अभी आपके पास time है आपको पढ़ने का दिल नहीं चाहरा ना पढ़ें लेकिन यह वाले काम तो आप पहली फूर्सात में निप्टाएं बिकॉस यह firm के साथ साथ जब आपको classes भी लेनी होंगी या classes भी देखनी होंगी आपको बड़ा significantly affect करेंगी ठीक है number of subject कितने opt करने है क्या strategy होने चाहिए इसको फॉरण से decide करें मैं सर मुझमिल मुनाव सर मुर्तजा का परसनली लेवल पर हमारी वीडियो अवेलेबल है एक WhatsApp गुरुप है उसको जाइन कर है उसके उपर काम करना स्टार्ट करें इंशाला देखें यार IQ School of Finance है एक complete C Institute है सीफए 1 से लेके MSA 2 तक इंक्लूडिंग Power BI Data Analytics Fintech तो यह आप इन चीजों की टेंशन ही नहीं नहीं कि यह subject यहां से या पर यह subject यहां से या Power BI यहां से होगा या Fintech यहां से होगा इंटर्वी की guidance session यह firm के session यह सारी चीज़ें इंशाला continuous basis पे इनके sessions होते रहेंगे ठीक है तो जो मेरी advice है आपको एक sincere advice है प्यारे बच्चो इसका लाजमी खयार लखेगा यह time आपका सबसे precious time है इतना फारिक time आपको आगे जाके नहीं मिलेगा firm में मानिएगा मेरी बात क thank you so much